आज I Smart Rasoi में बनेगी मुंह में घुल जाने वाली यम्मी और टेम्पटिंग गाजर का हलवा। सर्दियों में गाजर की भरमार होती है और इन दिनों की गाजर मीठी होती है और सस्ती मिलती है। तो लाल लाल मीठी मीठी गाजर से चलिए बनाते हैं गाजर का यम्मी हलवा। फ्रेंड्स, मैं ममता आप सभी को स्वागत कर रही हूँ I Smart Rasoi में। मेरी रेसिपीज अगर आप लोगों को पसंद आती हो तो I Smart Rasoi को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। ये मैं ली हूँ गाजर। मेरे पास फिलहाल इतने अवेलेबल थे तो मैं इतने से ही बना रही हूँ। ये करीब करीब आधा किलो है। इन्हें छील लेते हैं। गाजर का हलवा बनाना हो तो पहले इसे छीलिए, फिर ग्रेट करिए, फिर उसे कढ़ाई में भुनिए। इन सब में काफ़ी समय और काफ़ी मेहनत लग जाती है। ये सारे छिल गए तो हम इसे ग्रेट ना करके इसे इस तरह से टुकड़ों में काट लेंगे। तो फालतू मेहनत ना करके हम इसे आसान तरीके से बनाएंगे। हम इसे ग्रेट नहीं करेंगे, इसे इस तरह से टुकड़ों में काट लेंगे। आप चाहें तो इसे गोल गोल काट लें या फिर लंबी लंबी काट लें। ये सारी हमने काट ली है। मैं इसे कढ़ाई में ना बनाकर कुकर में बना रही हूँ। इससे समय की बचत होगी और ये बिल्कुल कम समय में बनेगी और अच्छी तरह से प्रेशर कुक होने की वजह से इसे मुंह में डालते ही ये मक्खन जैसी घुल जाएगी। ये कुकर गर्म हो चुकी है। ये दो बड़ी चम्मच गाय घी। इसे इस तरह से बनाने से ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। अब इसमें डाल रही हूँ ये थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। इन्हें भून लेंगे। आपको जो मेवा पसंद हो ले लें। ये भून गई, इन्हें निकाल लेते हैं। अब ये कटे हुए गाजर को इसमें ले लेते हैं। इसे हम अच्छी तरह से भूनेंगे। शादियों में, पार्टियों में जब गाजर का हलवा बनती है तो इस तरह से गाजर को काट कर ही बनती है। आप अगर चाहें तो इसे इस तरह से ना काट के मिक्सी में ग्राइंड कर लें, फिर बनाएं। फ्रेंड्स, रेसिपीज को सिंपल करके और घर में अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स से और आसानी से कोई भी बना सके, इस तरह की रेसिपीज़ पर मैं ज़्यादा जोर देती हूँ। तो अगर आप लोग मेरी रेसिपीज़ को पसंद करते हो तो मुझे सपोर्ट करने के लिए I Smart Rasoi को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि मेरी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच जाए। और ये गाजर की हलवा की रेसिपी अगर पसंद आई तो लाइक करना ना भूलें। देखिए गाजर कितनी बढ़िया सॉफ्ट हो चुकी है और अच्छी तरह से भून भी गई है।
हमने इसे करीब सात मिनट तक भुना है। इसमें डाल रही हूँ ये ताज़ी मलाई। दूध को उबालने के बाद जो मलाई ऊपर बैठ जाती है वही वाली मलाई है। मैं ये हलवा में दूध नहीं डालूंगी। आमतौर पर गाजर का हलवा में दूध डालकर बनाया जाता है, पर मैं इसे दूध से नहीं बनाऊंगी। ये पाँच सात केसर के धागों को मैं दूध में भिगो कर रखी हूँ, इसे ले लेते हैं। इससे हलवा में बढ़िया सी नेचुरल कलर आ जाएगी और केसरिया फ्लेवर भी आ जाएगी। हम कोई फूड कलर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, इसी केसर से ही नेचुरल कलर आएगी। इसमें हम मावा, कंडेंस्ड मिल्क कुछ भी नहीं डाल रहे हैं। तो हलवा हमारी टेस्टी और यमी के साथ साथ मावा वाली रिच टेस्ट लाने के लिए ये आधी कप गुनगुनी दूध में मैं ये चार चम्मच मिल्क पाउडर घोल रही हूँ। आप मिल्क पाउडर को गुनगुनी दूध में ही घोलें, वरना लम्स बन जाएंगे। इसे डालने से हलवा में बढ़िया सी मावा वाली रिच टेस्ट आएगी। अब कुकर को बंद कर देते हैं। एक सीटी भी आने देते हैं। ये एक सीटी बज गई है। अब हम गैस की फ्लेम को पूरी लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर ही पाँच मिनट तक और पकाएंगे। इस तरह से इसे लो फ्लेम पर पकाने से ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगी। इसे पाँच मिनट पकाने के बाद मैं गैस को बंद कर दी थी। अब इसे खोल के देखते हैं। ये देखिए, ये बढ़िया एकदम से सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसे इस तरह से जांच जांच कर मिला लें या फिर आप मैसर से इसे मैश कर लें। ये देखिए, ये बढ़िया मैश हो गई। अब इसमें स्वाद के मुताबिक चीनी डाल देते हैं और ये रही थोड़ी सी दरदरी कुटी इलायची पाउडर। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। इसे और थोड़ी गाढ़ी होने देते हैं। फ्लेम को मैं पूरी मीडियम लो पर रखी हूँ। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स को डाल देते हैं और ये थोड़ी सी गार्निश के लिए इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। ये तैयार हो गई हमारी यमी सी मुंह में डालते ही घुल जाने वाली गाजर की हलवा। फ्रेंड्स, एकदम कम समय में, एकदम कम मेहनत में और एकदम कम इंग्रेडिएंट्स से बनाइए इस यमी सी गाजर की हलवा को। बनाइए इसे, I am sure आप इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे। बनाइए यमी सी इस गाजर की हलवा को और एंजॉय करिए। Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।